नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Saral Gharelu Nuskhe में। 7 दिनों में pimples को जड़ से ख़त्म करने का एकमात्र घरेलू नुस्खा। जी हाँ दोस्तों, अगर आप pimples से परेशान हैं तो आज मैं आपके लिए एक ऐसा घरेलू नुस्खा लेके आया हूँ जिसके प्रयोग से आपके चेहरे से मुहासे हमेशा के लिए और वो भी बिना दाग छोड़े चले जाएंगे। दोस्तों, इसके लिए आपको जिन चीज़ों की आवश्यकता पड़ेगी वो एकमात्र चीज़ जामुन की गुठली है। जी हाँ दोस्तों, जामुन की गुठली का प्रयोग आपको करना है। ये बहुत ही आसान नुस्खा है। इसके लिए आपको जामुन की गुठली को मिक्सी में बारीक पीस लेना है। दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं, मेरे पास अभी ये जामुन की गुठली है। इसे मैं मिक्सी में पीस लूँगा। तो दोस्तों, मिक्सी में पीसने के बाद ये कुछ आपको ऐसा लगेगा। ये जामुन की गुठली आपको दोस्तों कुछ ऐसी लगेगी। तो दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं कि आपको इसे बनाना कैसे है। दोस्तों, इसके लिए आपको एक चम्मच जामुन की गुठली ले लेना है। ये मैं एक चम्मच जामुन की गुठली ले लेता हूँ। अब दोस्तों, आपको इसका पेस्ट बनाना है। ना ज़्यादा दोस्तों ये पतला होना चाहिए और ना ही ज़्यादा मोटा होना चाहिए। तो दोस्तों, आप देख लीजिए कि मैं इसका पेस्ट कैसे बनाता हूँ। इसमें आप अपने आवश्यकता अनुसार पानी मिला सकते हैं। दोस्तों ध्यान से देखिएगा, आपने देखा दोस्तों, इतना पानी पर्याप्त था। दोस्तों, इसका पेस्ट तैयार हो चुका है। तो दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं कि इसे आपको अपने चेहरे पे लगाना कैसे है। तो दोस्तों, इसके लिए आपको रात में इस पेस्ट को अपने चेहरे पर लगा लेना है और आपको सो जाना है। सुबह उठने के बाद आपको अपने चेहरे को पानी से धुल लेना है। तो दोस्तों, आप देखेंगे कि एक ही बार के प्रयोग से आपको अपने चेहरे के pimples में काफ़ी फ़र्क नज़र आएगा। आपके pimples काफ़ी हद तक आपके चेहरे से चले जाएंगे। लेकिन दोस्तों, अगर आप इसे एक हफ्ते तक करते हैं, यानी कि एक हफ्ते तक अगर आप इसे अपने चेहरे पर लगाते हैं, तो आपके चेहरे से pimples बिना दाग धब्बे छोड़े हमेशा के लिए चले जाएंगे। दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये नुस्खा पसंद आया हो तो आप हमारे चैनल Saral Gharelu Nuskhe को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए रोज़ाना सौंदर्य बढ़ाने के ऐसे ही घरेलू नुस्खे लेके आता रहता हूँ। तो दोस्तों, मिलता हूँ आपसे कल एक नए सौंदर्य बढ़ाने की वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।